सेंटल जेल में चल रहे अवैद वसुली मामले में साथ गिरफतार इस मामले में चार जेल करमचारियों के साथ ही दो कैदियों और एक कैदी के रिष्टिदार को भी किया गिरफतार अजमे के सेंटरल जेल में चल रहा है अवायद वसली मामले में आज बश्टचा निरोतो ग्योर ने एक बड़ा खुलासा किया है एसीब के संबाग इस तरह साथ टीमों ने आज पूरे दिन अचमेर में कारवाई करते हुए चार जेल करमचारियों के साथ ही दो कैदियों और एक कैदी के रिष्टदार को भी गिरफतार किया है जानकारी के नुसर इस मामले में अभी कुछ और जेल करमचारियों और अधिकारियों की भूमिका भी संदे के घेरे में है जिनकी जाच जारी है अजमे के सेंटरल जेल में बंद कैदियों के लिए बले ही इस स्तान को सुदार ग्रे का नाम दिया जाता है लेकिन आज इस सचाई का खुलासो हुआए कि सेंटरल जेल में जेल विवा के करमचारियों और अधिकारी साथ मिलकर भष्टचार के अपराद की स्क्रिप्ट लिख रहे है जेल की उजी दिवारों की पीछे लिखी जारे इस अपराद की कहानी की किरदारों में कुक्यात अपरादियों के साथ ही जेल की करमचारियों की भूमिका की जानकरी ने एस सेबी की कान खड़े कर दी है मामले की तस्तिक हुई तो आज अजमेर सेंटल जेल सहित मामले में जुड़े संधिक्तों के ठिकानों पर अजमेर वे जयापूर एसीबी सहितांत टीबों ने चापा मार कारवाई की फिड़ जो सच सामने आए वो चौकाने वाला था अजमेर एसीबी एसपी राचिव पचार के अनुसा जेल में प्रतिबंदित समान ले जाने इस खेल का कीमत हर मईने लगबग 25 लाक रुपे की थी एसीबी को कारवाई के दरांज जेल के कैदियों के पास 6 मबाईल फोन भी बरामद हुए अलग से पकाया हुआ बोजन, सिग्रेट, बीरी, गुटका, अन्य सुचना के बेसिस के उपर आज साथ ती में अलग-अलग बनाई गई थी अजमेर संभाग की और एक ती आलग सर्मा की जैपूर शाही थी और इन टेमों के द्वारा मिलके कारवाई की गई इस कारवाई के दोरान चार जो जेल के स्टाफ है करम चरी उनको गिरबदार किया गया है और तीन वेक्ति इसमें एक जेल का कहदी है जो की पैरोल पर आयो हुए बार और दो उसके प्रिवार के लोग उन लोगों को लाके और अभी डिटेन किया गया है इसमें सर्च के दोरान हमें 6 मोबाईल, इसाब किताब का रिकोर्ड और बैंक अकाउंट की डिटेल और कुछ हमें सामगिरी मिली है इसमें अभी तक की जानकरी में ये आया है कि ये लोग परती माल अगबग 20 लाक से 25 लाक रुपए के बीच की इस तरह की रासी एक्तरित करते थे और वो रासी विबिन अपने अपने जो हैं आपस में बाठते थे इसमें जो लोग जेल के करमचरी जो है उनमें संजे सिंग्, केसा अराम, परदाण और अरुन सिंग् – जो बाहर से जो लोग हैं उसमें एक साथान सिंग है जो कि सरवार इलाके का और मर्डर में जेल में बंद है पैरोल पे जो आया हुआ है दिपक उर्फसनी ये वेक्ति बलादकार के मामले में जेल में दोनों वेक्ति 2015 से ये जेल में सजायापता हैं आज इवन कारावास की सजा काट रहे हैं और ये पिछले 5 साल से जो लंगर है मैस का जो खाना बनाते हैं उस लंगर के इंचाज रहे हैं तो ये जो सामगरी पहुँचाते हैं जेल के अंदर जिसमें बीडी, गूटका, मॉबाइल, ये सारा सामान ये लंगर का जो सामान जाता है उस सामान के अंदर चुपा करे जैसे आठा जा रहOOD है अंदर जाने के बाद इस सामान की दर्यों बहुत अधिक हो जाती है मसलएं बीडी का एक चोटा जो बंडल आता है वो 1500 रुपए का एक बीडी के जो पेकेट है उसकी रेट लगबग 15,000 रुपे, गुटके किये कि किमत 600 रुपे जेल के अंदर, जो इन्होंने परामभी कुरूप से पूछता अच्छें बताईए, वो सामने आईए, इसके अलावा इनके पास जो सामान पैक करने का, जब ये बाजार से सामान परचेज करते हैं, तो उसक खोल के उसके अंदर जो सामान चुपाते हैं, वापिस उसको सील करने की मैसीन भी उनके घर की तलासी के दोरान पुलिस को मिली है, इसमें ये करते हैं कि या तो जो कैदी अंदर से है, जिसको सुविदा चीए, वो वेक्ति अपने परिवार जनों को फोन करता, ये उसको ड मार्ट के आपस में डिस्टिबूट करते थे, बाकी अभी जेल के इस तरफे तलासी चल रही है, और उनके जो रिकोर्ड है, विबिन तरह के, जो अभी सीज किये गए है, उसमें फर्दर इंवेस्टिगेट किया जाएगा कि इसमें और कितने लोग, कौन लोग इसमें समलि हो सकते हैं, मेरी तरफ से, पुलिस मुख्याले की तरफ से, अंटी करप्शन के सभी अधिकारियों को बहुत बहुत बदाई, धन्यवाद ये सारी तेंपिछे कड़ी है, इसमें जेल अधिकारियों की क्ति निक्ता है, क्या उनकों भी हिस्सरदारी पहुंच रही थी, इस स दोशारे जो बाते हैं, ये अभी ले के आये हैं, तो उसके बाद इंटरोगेशन है, जो अकाउंट मिले हैं, जो डिटेल हमारे पास जो है, उसके इन्वरस्टिकेशन के वेसिस पे हम की जोग होते हैं. अदोनों तरह आता है जो कैश कलेक्ट होता था वह सिधा डायरेक्ट टूसे किसी वेक्ति को पहुंचा अपने करमवहां डिकाया यह दोनों जो बंदी है यह लगबग 2015 से हैं आज इवन करावाज से जेल में है और अभी जो रिकोर्ड मिला है वो लगबग दो दो ड़ाई मेने का आसपास का रिकोर्ड है बाकि उसके बाद जो पिछे के बैंक अकाउंट है उनकी जो डिटेल है उनकी जो किलियर होगी उसके बाद बताते हैं तो बाड़े वाई जो उनके अंदर जो बने वे हैं बैरेक्स बैरेक नमर वन टू सिक्स्टीन बैरेक वाइज अलग से इस्टिबूट कर रखा तो वो सारी चीजें इन्वेस्टिगेशन में किलियर हो पाई है नहीं बैसिकली उसमें दो करमचारी जो जेल से यहां से अभी उ कि इसमें एक बंदी जो सेतान है वह आज पे अनिकलने वाला था दूसरा समनी das इसके घर्षए मशीए करने की ब्रामद हुईयकशद आपको मिलवा देंगे परिवारजणों से जब सब चाहो तब खाने की विशेश सुविधा हैं मिल सकती हैं यदि आप किसी वैसन के किसी लट के आदी हो सराब पिने सिग्रेट पिने गुटका पिने बीडी पिने के तो वह सुविधा है आपको जेल में उपने उसमें भी कुछ शिकायते हैं अभी प्राहंविक पूस्ताच में कुछ एक विंदों पर आई है कि कुछ पैसा केंटीन में भी जमा हुआ है वह काम के लिए हुआ है या कैदी के उप्योग के लिए वह तब तिसके बाद के लिए रुपाइल में जो अभी तक की जो पूस्ताच है उसके इसाब से जो रेट आई है उसमें छोटा मोबाइल जो की क्रिवन पंदरा सो रुपए का जार रुपए का मिलते हैं दूसरा जो अपना एंड्रोइड का सिस्टम जो है टच्स्क्रीन उसकी रेट लगबग पंदरा से बीच जार रुपए के बीच में है और अभी तक की जो सूचनाए है हमारे पास उसमें यह कि मुखे रूप से की पैड़ का फॉन काम में लिया जाता एक तो यह कि पकड़ा जाए तो ज्यादा नुकसान नहीं हो दूसरा छुपा के ले जाना उसको आसान होता है चोटा सिस्टम होता है तो सब्सक्राइब कर दिया तो नोई तरह की थी वह इंटेलिजेंस जो सिडी की इंटेलिजेंस है उनकी भी थी और कुछे केदियों की तरब से भी सिखाए थी आरे इसके जेमर लगे में क्या जेमर भी किसी पार्ट का इससा है कि जेमर बंद कर ने की विए जैना बता सकते टेकनिकल पार्ट है जेमर काम को नहीं बहुत से अपग्रेड होती रहती है टूजी ठीजी फॉर और दूसरा बहुत से कारियाले हो सकता है इस कार्ड में नहीं हो यह टेकनिकल पार्ट जेल भागे बता पारेगा हमरे बहुत बहुत